आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन है हमारे पास कि इस क्वेश्चन में हम लोगों को बताना है एक से ज्यादा कोरिलेशन हो सकते हैं, वो मैच करने हैं हमें। अब डेल्टा जी दे दिया तो मतलब ये हमें एंट्रोपिकली एंट्रो वो ये हमसे पूछ रहा होगा किसकी, ये हमसे पूछ रहा होगा स्पॉन्टेनिटी की। किसकी? स्पॉन्टेनिटी की, क्योंकि गिब्स एनर्जी हमारी बताती ही स्पॉन्टेनिटी को है। Delta G less than zero हमारी प्रोसेस Spontaneous। अब देखते हैं एक बात को, क्या बात को, कि डेल्टा जी हमारा होता है delta H minus T delta S. अगर ये रिलेशन आपको याद है तो ये क्वेश्चन आप धड़ाके से कर सकते हो। कैसे? कि डेल्टा एच पहले पहले केस में delta H positive, delta H positive और डेल्टा एस क्या नेगेटिव, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, तो डेल्टा जी हमारा क्या आया पॉजिटिव। तो डेल्टा जी पॉजिटिव किसके लिए आएगा? None-spontaneous रिएक्शन के लिए। किसके लिए आएगा? None-spontaneous रिएक्शन के लिए। None-spontaneous रिएक्शन के लिए डेल्टा जी पॉजिटिव। पहले का ए आंसर हो सकता है हाई टेम्परेचर, टेम्परेचर हाई हो तो डेल्टा जी मोर पॉजिटिव, सही बात है, तो सी भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि पॉजिटिव ही आ रहा है ना, पॉजिटिव ही आना है उसको तो। तो पहले का ए और सी हो सकते हैं। अब ऐसे ही दूसरे का देखते हैं। दूसरे में क्या है, negative negative, delta H negative minus delta G positive, तो डेल्टा जी हमारा क्या आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है। डेल्टा जी हमारा क्या आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है। तो ऐसा कब हो सकता है? ऐसा तभी हो सकता है जब हमारा ए ऑप्शन हो, मींस टेम्परेचर बहुत ज्यादा हो, टेम्परेचर बहुत ज्यादा हो। क्यों? क्योंकि हमारे पास क्या आएगा, डेल्टा जी पॉजिटिव जब आएगा, डेल्टा एच नेगेटिव माइनस ये नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो गया। अब ये ज्यादा होगा, ये जो ज्यादा होगा टेम्परेचर अगर, अ, टेम्परेचर अगर हमारा ज्यादा होगा तो ये more positive, more positive negative करेंगे तो हमारा क्या आएगा, delta G positive, more positive negative करेंगे तो क्या आएगा, पॉजिटिव। पॉजिटिव कब आएगा, जब हमारा टेम्परेचर बहुत ज्यादा हो। अब ऐसे ही तीसरे केस में देख सक-, देख लेते हैं। तो पहले का ए और सी, दूसरे का ए, तीसरे केस में क्या, डेल्टा जी हमारा आया नेगेटिव, नेगेटिव। अब देखते हैं कैसे आया, delta H negative minus delta H भी पॉजिटिव, तो negative delta H minus T delta S, तो नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव ही आ जाएगा। क्या आ जाएगा, नेगेटिव ही आ जाएगा T delta S. Negative negative delta G कैसा आया, नेगेटिव, तो नेगेटिव ये, ये Spontaneous रिएक्शन हुई, डेल्टा जी नेगेटिव, तो Spontaneous रिएक्शन हुई, तो हमारा आंसर क्या हो गया, थर्ड का बी हो गया। और तो कोई ऑप्शन मिलेगा ही नहीं, क्यों? क्योंकि Spontaneous तो एक ही ऑप्शन में दे रखा है, तो आंसर क्या हो गया, Spontaneous।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।